Virat Kohli भारत की रन मशीन तो है ही, साथ ही साथ जितने अच्छे बल्लेबाज हैं उतने ही अच्छे फील्डर भी हैं। Virat Kohli ने अपनी फील्डिंग से कई खिलाड़ियों को जहां पलक झपकते ही आउट किया है, तो वहीं कई ऐसे शानदार कैच भी लिए हैं जिनको देखकर दर्शकों ने दांतों तले उंगलियां दबा ली। ऐसे ही कुछ कैच आज हम आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहे हैं जो कि Virat Kohli के कैरियर के सबसे बेस्ट कैच हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला कैच है, यह मैच ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच चल रहा था। मोहम्मद शमी गेंदबाजी कर रहे थे जब मिचेल मार्श शमी की गेंद पर हवाई फायर करते हैं। उन्हें लगता है कि यह बॉल बाउंड्री के पार जाने वाली है, लेकिन बाउंड्री पर खड़े Virat Kohli इस गेंद को सही टाइम पर जंप करके पकड़ लेते हैं और मिचेल मार्श को पवेलियन लौटना पड़ता है। मिचेल मार्श को यह नहीं पता होता कि इस छक्के और बाउंड्री के बीच में Virat Kohli खड़े होते हैं और Virat Kohli किसी भी कैच को इतनी आसानी से नहीं छोड़ते। दूसरा कैच है, यह मैच आईपीएल के दौरान बेंगलोर और कोलकाता के बीच खेले जा रहे मैच का है। राहुल त्रिपाठी ऑफ साइड में बेहतरीन शॉट लगाते हैं और इस साइड में Virat Kohli खड़े होते हैं। Virat Kohli के बाईं तरफ गेंद आती है, लेकिन Virat Kohli चीते की रफ्तार से अपने दाईं ओर डाई लगाते हुए हवा में उछलते हुए इस कैच को पकड़ लेते हैं। राहुल त्रिपाठी को यकीन नहीं होता कि ऐसा कैच कोई कैसे ले सकता है। राहुल त्रिपाठी आउट होकर बाहर जाते जाते इस कैच के बारे में सोच रहे होते हैं। वहीं तीसरे नंबर का कैच है, यह मैच ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच ही खेला जा रहा था। क्रिस ग्रीन अपनी पूरी फॉर्म में नजर आ रहे थे, तभी रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर वह एक जोरदार शॉट लगाते हैं और शॉट पर खड़े Virat Kohli उस कैच को पकड़ लेते हैं और क्रिस ग्रीन को आउट होकर पवेलियन लौटना पड़ता है। वहीं अगला कैच है, यह मैच गुजरात लायंस और बेंगलुरु के बीच चल रहा होता है। यह मैच गुजरात लायंस और बेंगलुरु के बीच चल रहा होता है। ड्वेन स्मिथ चहल की गेंद पर सामने की ओर एक जोरदार शॉट लगाते हैं और उन्हें लगता है कि सामने की ओर शॉट मारना बिल्कुल सेफ होता है, उधर कोई खिलाड़ी नहीं होता, लेकिन उधर तो Virat Kohli खड़े होते हैं और जैसे ही ड्वेन स्मिथ शॉट लगाते हैं Virat Kohli उस गेंद को लपक लेते हैं और ड्वेन स्मिथ को पवेलियन का रास्ता दिखा देते हैं। क्रिकेट से जुड़ी और तमाम रोचक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।